नमस्कार, स्वागत है आपका INN24 पर और आपके साथ मैं हूं प्रीति सिंह। बढ़ते हैं Jharkhand की खबरों की ओर।
गिरिडीह सदर प्रखंड अंतर्गत पचम्बा थाना क्षेत्र स्थित पिंडाटांड़ पंचायत में बिजली विभाग की लापरवाही की गवाही देता बिजली पोल, जो पिंडाटांड़ की धरती थान के पास झुका हुआ है। ग्यारह हजार के तार को इतनी बेतरतीबी से खींचा गया है कि जरा सी भी तेज हवा चलने पर कहीं तार कट कर जल कर गिर सकता है तो कहीं पोल भी उखड़ सकते हैं। रोड किनारे बने गड्ढे के पास पोल को जैसे तैसे गाड़ कर बिजली विभाग अपनी जिम्मेदारी से मुक्त हो गया, मगर जब बरसात आई तो भूस्खलन की भेंट चढ़ गया। पोल उखड़कर गड्ढे में जा गिरी, जो कभी भी बड़ी दुर्घटना का कारण बन सकती है। सैकड़ों लोग इस रास्ते रोजाना आना जाना करते हैं। पिंडाटांड़ पंचायत के बिजली उपभोक्ताओं का कहना है कि जब हम लोग समय पर बिजली बिल भरते हैं तो बिजली विभाग की लापरवाही क्यों बर्दाश्त करें। अगर बिजली विभाग ने तत्परता से इस विषय पर संज्ञान लेकर कार्रवाई नहीं की तो हम सभी उपभोक्ता चरणबद्ध तरीके से आंदोलन करेंगे। जान माल की नुकसान का जिम्मेदार बिजली विभाग होगा।
तो बिजली विभाग से अनुरोध रहेगा कि इस पोल को जल्दी से जल्दी सुधारा जाए, नहीं इससे बहुत बड़ी घटना हमारे पिंडाटांड़ गांव में हो सकता है। और बिजली विभाग का भी बहुत दोष है कि कुआं के जस्ट ऊपर इस पोल को गाड़ा गया, जहां पे एक संभावित घटना होने का बहुत ही बड़ा संभावना था। आज बारिश के मौसम में हम लोग अचानक इस चीज़ को देखें तो आकर के न्यूज़ को इस बात बताएं और ये जिला भर के लोग जाने और बिजली विभाग भी इससे कार्रवाई को करे।
पिंडाटांड़ के रोड किनारे जो ये बिजली का पोल जो सामने दिखाई दे रहा है, या जिस तरह झुक गया है कि कभी भी इससे बड़ी दुर्घटना घट सकती है। अतः मैं बिजली विभाग से मांग करता हूं कि इससे जल्द से जल्द इस पोल को सुधारा जाए, ताकि मना यह कार्य जो है बड़ी घटना होने से यह गांव के लोग बच जाए।
कुआं भूस्खलन के कारण कुआं धंस गया और ये पोल जो है सो कुआं के नीचे चला गया है, ताकि ये इससे नुकसान जो हो रहा है, जैसे ट्रैक्टर वगैरह जाता है, मात्र 20 फीट की ऊंचाई पर है। ट्रैक्टर में धान वगैरह किसानों को ले जाने में काफ़ी दिक्कत होता है। ये कभी भी दुर्घटना का कारण बन सकता है। इसलिए मैं गिरिडीह के बिजली विभाग से आ, आग्रह करता हूँ कि अतिशीघ्र इसकी जांच कर पुनः फिर इसका पोल गाड़ने का कृपा प्रदान करें।